दोस्तों मोटोरोला ने Moto G8 power light smartphone को इंडिया में लॉन्च करने के बाद आखिरकार अब मोटोरोला ने तमाम लीक्स के बाद Moto G9 India में लॉन्च कर दिया है और ये लेटेस्ट स्मार्टफोन 6.5 इंच के बड़े डिस्प्ले के साथ आता है। इसके अलावा इस स्मार्टफोन में आपको तीन कैमरे को देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं Moto G9 की Specifications, फीचर्स और कीमत को लेकर कि क्या क्या आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं Moto G9 की कीमत के बारे में। तो मोटोरोला के लेटेस्ट स्मार्टफोन Moto G9 के चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी वाला जो मॉडल है वो आपको ग्यारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। इस स्मार्टफोन को forest green, sapphire blue colour options में आप खरीद सकते हैं और इस स्मार्टफोन की बिक्री जो है वो इकतीस अगस्त से ई कॉमर्स साइट फ्लिपकार्ट पे मौजूद रहेगी। अगर हम बात करते हैं Moto G9 की Specifications को लेकर तो Moto G9 में आपको 6.5 इंच का H D plus max vision T F T display दिया गया है, जिसका स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 87% है। इस स्मार्टफोन में आपको बेहतर परफॉर्मेंस के लिए ऑक्टा कोर क्वालकॉम Snapdragon छह सौ बासठ प्रोसेसर मिल जाएगा। भाई ये स्मार्टफोन लेटेस्ट एंड्रॉइड 10 पे काम करता है। बात करें Moto G9 के कैमरे को लेकर तो Moto G9 में आपको Triple Rear कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें पहला कैमरा जो है 48 एमपी का प्राइमरी सेंसर है, जबकि दूसरा कैमरा 2 एमपी का डेप्थ सेंसर है और तीसरा कैमरा 2 एमपी का मैक्रो लेंस है। साथ ही इस स्मार्टफोन के फ्रंट साइड में आपको 8 एमपी का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यूजर्स को इस स्मार्टफोन में auto smile capture, H D R, face beauty और मैनुअल मोड जैसे कैमरा फीचर्स भी देखने को आपको मिल जाएंगे। बात करते हैं Moto G9 की बैटरी और कनेक्टिविटी को लेकर तो कंपनी ने Moto G9 smartphone में कनेक्टिविटी के लिहाज से four G VoLTE, WiFi, G P S, Bluetooth version 5.0, N F C और यूएसबी टाइप सी जैसे फीचर्स दिए हैं। इसके अलावा इस स्मार्टफोन को पांच हजार एमएच की बैटरी का सपोर्ट मिला है, जो कि 20 वाट फास्ट चार्जिंग से लैस है। वहीं इस स्मार्टफोन का वजन 200 ग्राम है। तो इस स्मार्टफोन को तो खास तौर पे इंडिया में लॉन्च कर दिया है, जिसे आप 31 अगस्त वाले दिन फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। Moto G9 Plus जो है ग्यारह हजार चार सौ नब्बे रुपए में आप फ्लिपकार्ट से खरीद पाएंगे। बात करते हैं Motorola Moto G8 Power Lite, जो कि रिसेंटली भी मोटोरोला ने लॉन्च किया था। तो Motorola Moto G8 Power Lite smartphone मई में लॉन्च हुआ था। इस स्मार्टफोन के चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी वाला जो वेरिएंट था वो आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आया था। फीचर्स की बात करें तो ये स्मार्टफोन भी आपको 6.5 इंच की H D plus I P S display के साथ आया था। फोन के डिस्प्ले का एस्पेक्ट रेशियो 29 का था। ये स्मार्टफोन जो था वो MediaTek Helio P35 processor के साथ आता है। फोन के कैमरे फीचर्स की बात करें तो इसके बैक में आपको Triple Rear कैमरा सेटअप दिया गया है। फोन में आपको 16 एमपी का प्राइमरी सेंसर है 2.0 अपर्चर के साथ। इसके अलावा 2 एमपी का मैक्रो लेंस है 2.4 अपर्चर के साथ। फोन में तीसरा कैमरा 2 एमपी का डेप्थ सेंसर है 2.4 अपर्चर के साथ। इस स्मार्टफोन में आपको सेल्फी के लिए 8 एमपी का कैमरा मिल जाएगा। फोन को पावर देने के लिए इसमें आपको पांच हजार एमएच की दमदार बैटरी भी दी गई है। फोन में कनेक्टिविटी के लिए यूएसबी टाइप सी चार्जिंग फीचर मिल जाएगा, जो कि 10 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। फोन में ऑडियो के लिए 3.5 एमएम हेडफोन जैक भी दिया गया है। तो ये जो स्मार्टफोन है वो आप खरीद पाएंगे आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में Moto G8 Power Lite। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।